हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। और ये अभी शाम का टाइम है, शाम का नहीं दोपहर का टाइम है, और मैं आई हूँ यहाँ रिलायंस स्मार्ट में। और रिलायंस स्मार्ट बोलते हैं या मार्ट बोलते हैं, प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताना। मुझे पता नहीं, इतना दिन हो गया था लेकिन मुझे पता नहीं था कि हिम्मतनगर में रिलायंस रिलायंस भी है ग्रॉसरी के लिए। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको फ्रोज़न पिज़्ज़ा दिखा रही हूँ, और बाकी चीज़ वगैरह तो मैंने ले लिया है, मैं भी आपको बकेट दिखाऊंगी। और ग्रॉसरी ख़त्म हो गई थी तो मैंने सोचा चलो ले लेते हैं। और यहाँ पे वो वो चीज़ें मिली जो मुझे डी मार्ट वगैरह में नहीं मिला, जैसे वेल पेपर वगैरह, पिज़्ज़ा वगैरह के लिए या और भी चीज़ें, बहुत सारी वैरायटी थी यहाँ पे। आ, मुझे दालें वगैरह लेनी थी, चीनी वगैरह लेना था, और यहाँ पे बहुत रिजनेबल प्राइस था। जैसे मैंने टू के जी शुगर लिया था तो वन पॉइंट फाइव के जी मुझे फ्री दिया इसके ऊपर। मैं बाद में आपको दिखाऊंगी घर ले जाके। और यहाँ पे मेरी इमली ख़त्म हो गई थी तो वो मैंने लिया, अगरबत्ती ख़त्म हो गई थी, बाकी सी चीज़ें। और ये वीडियो बनाने के बाद फिर मैं नेक्स्ट डे कहीं गई थी, वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। बहुत सी चीज़ें मेरे साथ बहुत अच्छी हो रही है और मुझे जाना ही था उस जगह पे, तो चलो फाइनली मैं वहाँ आ गई और घूम भी लिया और सब कुछ मतलब जो भी बहुत दिल को सुकून मिला वहाँ पे जाके। तो बहुत जो लोग गुजरात में होंगे उनको तो पता ही चला होगा, जैसे मतलब मैं दिखाऊंगी तो उनको पता चलेगा कि उस जगह को क्या बोलते और क्या नहीं बोलते। तो यहाँ पे बिलिंग करा रही हूँ सारा सामान, और बैग कुछ लेके आई थी, कुछ इनके पास से लिया, क्योंकि मैंने सोचा था कि सिर्फ देख के आऊँगी, बट तो मैंने सोचा था डी मार्ट से सामान लूँगी, लेकिन नहीं, ऐसा हुआ नहीं, पॉसिबल हुआ नहीं, और उसके बाद से बहुत ज़्यादा सामान हो गया। तो यहाँ पे देखिए ये जो पानी है ना पूरा रोड पे आ गया था, तो रोड को बंद कर दिया था। यहाँ पे जो रोड है ना वो बंद कर दिया था, और अभी ब्रिज पे से हम लोग जा रहे हैं। बहुत ज़्यादा पानी हो गया था। और यहाँ पे जो भी ग्रॉसरी लाई हूँ मैं सब दिखा रही हूँ। यहाँ पे मैंने पाव लाया है पाव भाजी बनाने के लिए, और साथ में बर्गर वाला बन, ये एक के ऊपर एक फ्री मिला मुझे फोर्टी टू रुपीज़ का, कि आई थिंक मुझे लगता है ये थर्टी रुपीज़ में मुझे एक के ऊपर एक फ्री मिला। मतलब इसमें छः पाव थे, उसमें चार था बन। और यहाँ पे जूस वगैरह मैंने कुछ लिया है, आ, मतलब लीची का जूस और पोमेग्रेनेट का लिया है। और बहुत सारा फ्रिज का आइटम मतलब लेके आई हूँ, जैसे चीज़ वगैरह ख़त्म हो गया था, मिल्क नहीं था, दही नहीं था, तो सब चीज़। ये देखिए रेड वेल पेपर में लेके आई हूँ, ये मुझे अराउंड काफ़ी कॉस्टली पड़ा मुझे, आ, मुझे लगता है वन फिफ्टी में चार मुझे पड़ा है। तो कोई नहीं, लेकिन जब चीज़ें अच्छी खानी होती है तो पैसे जाते तो कुछ ऐसा दिक्कत नहीं होता। और यहाँ पे छोटे-छोटे ना क्यूब्स मैं लेके आई हूँ बटर के, जैसे पूरा बटर निकाल के रख देते हैं ना तो ख़राब होने लगता है, फंगस लगने लगता है, तो इसलिए मैंने छोटा-छोटा क्यूब लाया अमूल का। ये अमूल का मोज़रेला चीज़, दूध, दही, पनीर सब मैं लेके आई हूँ। और भी ग्रॉसरी है जैसे दालें वगैरह, यहाँ पे बैग खुल नहीं रहा था तो मैं हंस रही थी। और सब्जियाँ वगैरह भी हिम्मतनगर मार्केट से मैं लेके आई थी, मुझे पता नहीं था लेकिन बहुत बड़ा रिलायंस मार्ट है वो हिम्मतनगर में, डी मार्ट से पहले ये बहुत पुराना है, तो वहाँ से मैं लेके आई थी। कौन सा एरिया था मुझे पता नहीं, और मेरे स्टूडेंट से मैंने पूछा था तो उन्होंने मुझे बताया था, तो मैं वहाँ पे गई थी। तो यहाँ पे देखिए सोया नगेट्स वगैरह, इमली, ये इमली तो बहुत गुड़ से भी ज़्यादा मीठी है। एक्चुअली मुझे चटनी बनानी थी तो मुझे कुछ ऐसा थोड़ा सा थोड़ा ही खट्टा वाला मुझे चाहिए था। और यहाँ पे देखिए चीनी जो लाई हूँ इसमें टू के जी पे वन पॉइंट फाइव के जी मुझे फ्री मिला था और लूफ़ा लेके आई हूँ। यहाँ पे थोड़े से सूखे स्नैक्स लेके आई हूँ क्योंकि कल मुझे जाना है घूमने के लिए इसलिए। और इनो वगैरह, ये क्या है? लोट, लोटेस चोको कुछ है, ऐसा ही है। भाई मेरी इंग्लिश इतनी अच्छी नहीं है। लोटो हाँ लोटो <laughs> चोको बिस्किट्स है ये। और साथ में ये देखिए इमली मैंने दिखाया था। तो चलिए फटाफट आप देख लीजिए क्या क्या ग्रॉसरी लाई हूँ। फिर आगे नेक्स्ट डे मॉर्निंग में मिलते हैं। और सारा ग्रॉसरी वगैरह रखने के बाद से मैंने शाम को शाम को मतलब कितना बज रहा होगा? पाँच छः बज रहा हो, नहीं छः बज रहा होगा। और छः बजे काफ़ी ज़्यादा थोड़ी धूप थी, इतना जल्दी अंधेरा नहीं होता है। तो मैंने बर्गर बनाया था और बर्गर बहुत ज़्यादा टेस्टी बना था। ये जो पेटीज था वो भी मैंने वहीं से लाया था और इसको सिर्फ मैंने रोस्ट किया है, मतलब ऐसा फ्राई करके लिया है। साथ में कुकुम्बर और टमाटो, मेयो और मेयो में मैं मैंने कैबेज मिक्स कर लिया था, वो रखा है। साथ में ये एलोपिनो, इसको ज़ैलोपिनो भी बोलते हैं, एलोपिनो ये जो मैंने मंगाया था कल, जो इसके पहले वीडियो अपलोड किया था उसमें मैंने आपको दिखाया था। तो इसमें असेंबल कर दूंगी। और बहुत ज़्यादा घर पे जो बर्गर बनाते हैं ना, बहुत सारा वेजेस वगैरह डाल के भी बनाते हैं ना, बहुत अच्छा लगता है। और सेक के बनाते हैं और गरम गरम खाने को मिलता है। और बाहर वगैरह का ना मुझे बर्गर वगैरह इतना अच्छा नहीं लगता है, तो मैं जल्दी खाना प्रेफर नहीं करती, मुझे घर का ही बनाया। और पिज़्ज़ा ब्रेड जो भी है, ब्रेड वगैरह तो चलो मैं ले लेके आ जाती हूँ, लेकिन जो पिज़्ज़ा विज़्ज़ा है और ये बर्गर वगैरह है, मुझे घर का ही अच्छा लगता है और बहुत टेस्टी लगता है। तो आप ज़रूर कमेंट करके बताना कैसा लग रहा है और किसको किसको बाहर का अच्छा लगता है और किसको किसको घर का अच्छा लगता है, वो भी कमेंट करके बताना। मुझे तो पहले घर का ही अच्छा लगता है, मुझे बाहर का इतना नहीं अच्छा लगता। जितना भी मैं कोशिश करती हूँ घर में बनाने की कोशिश करती हूँ और बहुत टेस्टी भी होता है और उसमें अपने हिसाब से डाल सकते हैं वेजेस, हमें उसका एक्स्ट्रा कुछ पे नहीं करना होता। बाहर खाएंगे तो क्या है, एक एक अगर वेजेस भी आप डलवाते हैं, एक्स्ट्रा कुछ डलवाते हैं तो उसके ट्वेंटी थर्टी रुपीज़ आपको पे करने होते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये मेरा बर्गर हो गया, ये दूसरा बर्गर असेंबल करके दिखा रही हूँ। ये, ये देखिए कैबेज में ना मैंने सिर्फ मेयोनीज़ डाला है बारीक बारीक काट के। एक बार ऐसा बर्गर बनाना आप मेयोनीज़ डाल के, बहुत ही टेस्टी लगता है। और आप ये कैबेज को खाली मेयोनीज़ डाल के भी खा सकते हैं। रशियन सैलेड जो बनता है ना वो ऐसे ही बनता है, मेयोनीज़ वगैरह से बनता है। मैंने बहुत पहले रशियन सैलेड की वीडियो शेयर की थी, मुझे मिलेगी तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या कमेंट बॉक्स में लिंक दे दूँगी, तो आप चेकआउट कर लेना। बहुत टेस्टी लगता है मेयोनीज़ वाले सैलेड। तो ये चलिए फटाफट कर लेती हूँ और उसके बाद दिखाती हूँ। और रात को मैंने कोई ब्लॉग शूट नहीं किया, ये डायरेक्ट मॉर्निंग में मैं ब्लॉग शूट कर रही हूँ। और यहाँ पे मैं निकल चुकी हूँ अम्बाजी के लिए, अम्बाजी जा रही हूँ दर्शन के लिए। आ, मैंने आपको बताया था ना कि मैं कहीं बाहर जाने वाली हूँ, तो मैं जा रही हूँ अम्बाजी दर्शन के लिए। एक्चुअली हम लोग दीदी की फैमिली और मैं हम लोग जाने वाले थे, बट उनका कुछ रीज़न के वजह से प्लान कैंसिल, उनका कुछ काम आ गया था, तो मैं फाइनली अकेली जा रही हूँ, अकेली। और मैंने दिया को लिया है साथ में, तो मैं जा रही हूँ और उसके बाद से आ, मैं दर्शन करके आ जाऊंगी। और इधर ना दर्शन करने के लिए कैमरा अलाउड नहीं था अंदर, मोबाइल वगैरह वो सब उन्होंने रखवा लिया था, तो इसीलिए मैंने अंदर का कुछ भी शूट नहीं किया, बाहर की सारी चीज़ें शूट की है। जैसे क्या बाहर मिलता है। और मैं लाइफ में फ़र्स्ट टाइम जा रही हूँ, Bahut Time Se मेरा मतलब इच्छा थी कि मैं जाके दर्शन करूँ अंबाजी, बहुत सुना था यहाँ के बारे में, लेकिन आ, मैं कभी आ नहीं पाई यहाँ पे। तो फाइनली आज मैं आई हूँ। मतलब ये ब्लॉग तो 24 के बाद का है, क्योंकि 24 का ब्लॉग तो आपने देखा है, उसके एक या दो दिन बाद का ये ब्लॉग है। तो जहाँ पे मैं एक दिन पहले मैं रिलायंस गई थी और उसके बाद से ये। तो यहाँ पे देखिए बाहर बहुत सारे होटल्स, शॉप्स, मंदिरों के बाहर जैसे रहते हैं ना नॉर्मली वैसे ही है। तो मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा यहाँ पे दर्शन करके, माता जी का दर्शन करके। और मैं सैटरडे गई थी, संडे नहीं गई थी, क्योंकि हमारा प्लानिंग सैटरडे का ही था। संडे अगर मैं जाती तो बहुत ज़्यादा क्राउड रहता, क्योंकि सैटरडे को भी उससे डब्बा मतलब क्राउड तो था, बहुत ज़्यादा क्राउड था। मतलब ऐसा था ना कि एक दूसरे को धक्का मुक्की करके फिर अंदर जा रहे थे, इतना ज़्यादा क्राउड था। फिलहाल तो ये बाहर का है और आगे जाऊंगी तो उन्होंने स्लीपर्स और मोबाइल बाकी सारी चीज़ें हमको उनके पास जमा करके रखना पड़ा। और जमा करने के टाइम वो लोग टोकन देते हैं कि जब भी आप दर्शन करके आओ उसके बाद से वो टोकन आपको दे देते हैं। तो यहाँ पे कुछ मेरा अच्छा काम हो रहा है, इसीलिए मैंने सोचा चलो माता जी के दर्शन कर लेते हैं। होता है ना एक कि आपके साथ कुछ अच्छा होने लगता है तो आप सोचते हो कि चलो कहीं दर्शन करके आते हैं, तो वैसे ही मेरा भी था। और कुछ मानता थी तो वो भी पूरी करनी थी बहुत टाइम से। मैं जब बॉम्बे में रहती थी कि यहाँ पे आके मैं दर्शन करूँगी, तो वो भी एक ये मेरी पूरी हो गई और बहुत ज़्यादा अच्छा लगा मुझे यहाँ पे आके। और गुजरात से कौन-कौन है, कौन-कौन जाके आए हैं, प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताना। अ, मुझे इनका मतलब, मतलब ये मंदिर कैसे बना, क्या बना, मुझे कुछ आइडिया नहीं है, लेकिन मैं सिर्फ दर्शन करना चाहती थी, बहुत सुना था इनके बारे में इसीलिए। और बहुत सी ऐसी चीज़ें जो आपके कमेंट आ रहे हैं उसकी वीडियो बहुत जल्दी आने वाली है। अ, जैसे मेरा मुंबई क्यों नहीं जा रही हूँ, क्या रीज़न्स है, क्या प्रॉब्लम है, अ, क्या कारण है, तो ये सारी चीज़ें। और फ़िलहाल मेरा नया घर हो चुका है, मैं नए घर में शिफ्ट होने वाली हूँ सिटी में, बट मैं कहाँ शिफ्ट हो रही हूँ ये आपको शिफ्ट होने के बाद बताऊँगी और होम टूर भी दूँगी कि इस समय जो मैंने घर लिया है और वो मैंने कैसा लिया है। फाइनली मेरा घर का एग्रीमेंट हो चुका है, रेंट वगैरह सारा मेरा दे दिया है, डिपॉजिट वगैरह दे दिया है और ये रूम अब मैं खाली करूँगी। हो सकता है जब मैं ब्लॉग डालूँ तो रूम खाली कर चुकी होगी। और यहाँ पे बाहर देखिए ये जो पूजा का सामान है ना, यहाँ पे ना इन्होंने मुझे बहुत उल्लू बनाया। मैंने इनको बोला था एक मिनी थाली बनाने के लिए दर्शन के लिए, इन्होंने मुझे पाँच सौ रुपये की थाली बनाई। मैंने इनको एक सौ एक की थाली बोली थी, लेकिन यहाँ पे ना ये लोग बहुत ज़्यादा ज़बरदस्ती करते हैं। तो अगर आप यहाँ पे आते हैं और अनजान है तो केयरफुल रहिए ये सब शॉप से, क्योंकि ये लोग बहुत ज़्यादा उल्लू बनाते हैं। जो चीज़ें आपको नहीं चाहिए वो चीज़ें वो लोग ज़बरदस्ती भी दे देते हैं। तो ये सारी चीज़ें मेरे साथ हुई हैं यहाँ पे, मेरा एक्सपीरियंस मैं शेयर कर रही हूँ। बाकी आप प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताना कि क्या यहाँ पे इतनी की ही थाली चढ़ती है, भगवान को चढ़ाते हैं, या इससे कम की भी होती है, तो ये ज़रूर मुझे कमेंट करके बताना। चलिए फटाफट मैं ले लेती हूँ और उसके बाद मिलती हूँ आगे। और दर्शन वगैरह करने के बाद से यहाँ पे एक बाजू में ही होटल था, तो जिसमें मैंने गुजराती थाली खाई थी। यहाँ पे ऑलमोस्ट यही सारी चीज़ें मिलती है और सीरियसली गुजराती थाली मैंने खाई है, बट ये थाली मुझे बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी। सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा मीठी थी, क्योंकि गुजराती थाली में ज़रूरी नहीं कि सारा खाना ही मीठा होता है, उनकी बहुत अच्छी अच्छी डिशेस होती हैं, बट कोई मतलब ऐसा नहीं था। वन सेवेंटी पर थाली था, बट कुछ किसी काम का नहीं था। और वहाँ से खाना वाना खाने के बाद से फिर हम लोग गए गब्बर दर्शन करने के लिए। यहाँ का नाम ही गब्बर है।
यहाँ पे माता जी का जोत जलता है, जो उन्होंने वहाँ पे दर्शन किया है अम्बा जी का, यहाँ पे आना पड़ता है दर्शन के लिए। तो यहाँ पे जो वो हवा में चलती है ना, जो लिफ्ट बोलते हैं, आप क्या बोलते हैं प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताना। तो यहाँ पे देखिए मैं बैठी हूँ और मैं हंस रही हूँ और वीडियो बनाने के लिए बोल रही थी बाहर का, लेकिन डर भी उतना ही लग रहा था क्योंकि सिर्फ एक जाली में ही कवर था और कुछ था नहीं, लेकिन बहुत सेफ़ था, बहुत ही अच्छा लग रहा था मुझे ऊपर जाके भी। और इसमें बैठी थी तो ऐसे लगता है ना वो जो चक्री, हाँ चक्री हम लोग घूमते हैं वो ऐसा वैसा फील आ रहा था, पेट में ना अजीब सा हो रहा था, गुदगुली टाइप हो रहा था। तो कौन कौन बैठा है प्लीज़ मुझे कमेंट करना। और सच में बहुत ही व्यूज़ इतने अच्छे थे ना यहाँ पे, और इतना हवा चल रहा था, इतनी इतनी अच्छी हवा चल रही थी, बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था और क्लाइमेट वगैरह बहुत सही था। तो यहाँ पे देखिए मैं दिखा रही हूँ, ये ऊपर का है गब्बर, जब हम जाते हैं ना तो ये ऊपर का है और भी इसके ऊपर है, अभी मुझे सीढ़ी चढ़ के जाना है। तो यहाँ से मैं सीढ़ी चढ़ के ऊपर जा रही हूँ और ये बाहर का व्यू दिखा रही हूँ और बहुत ही मन को शांति मिलती है। और यहाँ पे देखिए यहाँ माता जी का जोत जल रहा है, आप देख रहे होंगे वहाँ पे माता जी का जोत जल रहा है। तो यहाँ पे फाइनली ये भी दर्शन हो गया मेरा। और यहाँ पे मन्नत का कुछ चूड़ी बांधते हैं, यहाँ पे जो सुहागने होती हैं वो चूड़ियाँ बांधती हैं यहाँ पे, तो मैं भी वही बांध रही हूँ और बांध के फिर मैं वापस से निकल जाऊँगी। और बाकी आपको ये ब्लॉग कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताना। I know आपके मन में बहुत सारे सवाल चल रहे होंगे कि दीदी आखिर आ, क्या करना चाहती है, यहाँ पे क्यों है, मैं सब समझ सकती हूँ। तो आप लोग टेंशन मत लीजिए, ज़रूर इसका चीज़ों का आंसर आपको मिलेगा और बहुत जल्दी मैं देने वाली हूँ, आप लोग उसका टेंशन मत लीजिए। देखिए ज़रूरी नहीं है कि लाइफ में प्रॉब्लम है तो ही आदमी अलग रह रहा है या रह रही है, हो सकता है उसका कुछ पर्सनल रीज़न हो, कुछ काम हो, कुछ हो, इस वजह से। तो ये ब्लॉग आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताना। और ये जो माता जी का मैं दर्शन नहीं करा पाई क्योंकि वहाँ पे अलाउड ही नहीं था मोबाइल का। बाकी ये जब नीचे हम लोग उतर रहे थे ना तो ये मैं आपको दिखा रही हूँ और बहुत ज़्यादा सुकून मिला मुझे दर्शन करके। और इसके बाद मैं नीचे उतरी थी ना तो जो एक वो मूवी टाइप थिएटर होता है ना उसमें हम लोग बैठे थे, लेकिन उसमें का रिकॉर्ड नहीं किया। उसमें जैसे बहुत ज़ोर ज़ोर से वो बैठते चेयर पर और चेयर हिलती है, पता नहीं उसको मैजिक क्या बोलते, थ्री डी में दिखाते वो लोग, ऐसा लगता है हम लोग ही राइड्स कर रहे हैं, हम लोग ही पानी में जा रहे हैं, जहाज़ में जा रहे हैं ऐसा। तो उसमें मैं बैठी थी और बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। नीचे बहुत सारी बच्चों की गेम गेम जोन भी है, खाने पीने की व्यवस्था बहुत ज़्यादा अच्छी है और बहुत ज़्यादा ये ये साइड में बहुत अच्छी है, वो साइड में भी अच्छी है जहाँ माता जी का दर्शन है, वहाँ से एक डेढ़ किलोमीटर यहाँ पे है। फाइनली फिर आने के बाद से मॉर्निंग में मुझे काफ़ी ज़्यादा भूख लगी थी तो यहाँ पे मैं रेमन बना रही हूँ। और यहाँ पे देखिए मंदिर वगैरह में पूजा हो गया है, कपूर लगा दिया है और अभी रेमन बनाऊंगी और खाऊंगी क्योंकि रात को बहुत ज़्यादा थक गई थी। तो ये सुबह नहीं हो रहा है, आ, ये एक्चुअली ना दोपहर हो रहा था। और रेमन के बाद फिर मैंने से थोड़ा सा पिज़्ज़ा बनाया था क्योंकि बहुत ज़्यादा क्रेविंग हो रही थी, बाहर का वो मीठा मीठा खाना खा के ना अजीब सा लग रहा था। आप लोग सोच रहे होंगे दीदी इस समय बहुत पिज़्ज़ा वगैरह बना रही है, तो ऐसा कुछ नहीं है। रेसिपीज़ के लिए मैं कुछ चीज़ें बना के रेडीमेड करके रखती हूँ ना, फ्रोज़न, तो वही जो हाथ में आता है वही मैं लेके खा लेती हूँ। तो यहाँ पे देखिए सारे वेजेस वगैरह वो रेड वेल पेपर और येलो वेल पेपर कॉर्न वगैरह सब डाल के यहाँ पे मैं पिज़्ज़ा बना रही हूँ।
तो चलिए अभी ये ब्लॉग का एंड करती हूँ। आपको अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना मेरा चैनल, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और भी चैनल के लिंक है तो प्लीज़ चेकआउट करना, ठीक है। वीडियो समझ में आई हो तो ज़रूर मुझे बताना कि मैंने क्या क्या बोला और क्या क्या नहीं बोला, क्योंकि मुझे खुद ही समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या क्या बोल रही हूँ और क्या क्या नहीं, ठीक है। और पिज़्ज़ा की recipe बहुत।